सभी को नमस्कार। बच्चों, मैं D Venkat Swamy TGT Hindi, Telangana Adarsh Pathshala, Mutrajpally, Gajwel, जिला Siddipet से। बच्चों, आज हम रा अक्षर के बारे में पढ़ेंगे। रा अक्षर और उसकी मात्रा का प्रयोग व उदाहरण। बच्चों, अब हम रा अक्षर से कुछ शब्द बनाएंगे। देखिए बच्चों, रा प्लस ना, रन। क्या है बच्चों? रा प्लस ना, रन। इसके बाद क्या है बच्चों? रा प्लस वी, रवि। क्या है? रा प्लस वी, रवि। यह शब्द देखिए बच्चों, रा प्लस मा, राम। क्या है? रा प्लस मा, राम। इसके बाद क्या है बच्चों? रा प्लस जा, राजा। ठीक है बच्चों, अब हम रा अक्षर से और कुछ शब्द बनाएंगे। रा अक्षर से बने अन्य शब्द। अब इन शब्दों का उच्चारण करेंगे। रण, हार, रवि, रामा, राजा, तारा, अमर, कमर, बाजार, राह, सरिता, तरु, रेल, करोना, रुई। ठीक है बच्चों, अब इन शब्दों का उच्चारण करते हुए अभ्यास कीजिए और रा अक्षर से अन्य शब्द बनाने की कोशिश कीजिए। ठीक है बच्चों, अब तक हम रा अक्षर के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम रा अक्षर की मात्रा के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन हम रा अक्षर की मात्रा के बारे में पढ़ने से पहले आधे अक्षर वाले शब्दों का अभ्यास करेंगे। इसके बारे में आप पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। आइए बच्चों, रेखांकित शब्दों पर ध्यान दीजिए। यहाँ लट्टू शब्द में टा अक्षर के नीचे एक रेखा दिखाई दे रही है। इसे हम हलंत चिन्ह कहते हैं। इस प्रकार एक अक्षर के नीचे हलंत चिन्ह लिखने से उस अक्षर में आ ध्वनि समाप्त होकर उस अक्षर का उच्चारण आधा हो जाती है। जैसे टा अक्षर में से आ ध्वनि समाप्त होकर ट हो जाती है।
वैसे ही बच्चा शब्द में चा अक्षर से कड़ी पाई, यानी सीधी रेखा, यह सीधी रेखा या खड़ी पाई को निकलने से चा अक्षर में से आ ध्वनि समाप्त होकर च बन जाती है। उसी प्रकार गड्ढा शब्द में डा अक्षर को हलंत जोड़ने से ड और फव्वारा शब्द में वा अक्षर में से खड़ी पाई को निकलने से व बन जाती है। अब इन्हें इस प्रकार पढ़ना चाहिए कि ट, च, ड, व। इन्हें आधा अक्षर कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब हम व्यंजन अक्षरों को आधा करना सीखेंगे। हिंदी वर्णमाला के व्यंजन अक्षर। देखिए बच्चों, इन अक्षरों में कुछ अक्षर नीले रंग में दिखाई दे रहे हैं और कुछ अक्षर लाल रंग में दिखाई दे रहे हैं। नीले रंग अक्षरों को खड़ी पाई अक्षर कहते हैं। खड़ी पाई बोले तो सीधी रेखा, इन अक्षरों में सीधी रेखा होती है। और लाल रंग के अक्षरों को बिना खड़ी पाई अक्षर कहते हैं। इनमें सीधी रेखा नहीं होती है। इस प्रकार हिंदी व्यंजन अक्षरों में दो प्रकार के अक्षर होते हैं, खड़ी पाई वाले अक्षर, बिना खड़ी पाई वाले अक्षर। इसके बारे में भी आप लोग पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। यहाँ देखिए बच्चों, आधे का को आ अक्षर जोड़ने से का बन गया है। आधे चा को आ अक्षर जोड़ने से चा बन गया है। इस प्रकार नीचे दिए गए सभी आधे अक्षरों में आ अक्षर जोड़ने से पूर्ण अक्षर बन गए हैं। इस प्रकार हम किसी भी अक्षर को हलंत जोड़कर उस अक्षर को आधा बना सकते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, लट्टू शब्द में टा के नीचे लगा इस चिन्ह को हलंत कहा जाता है।
इस हलंत चिन्ह लगाने से व्यंजन अक्षरों में जुड़ी आ ध्वनि समाप्त होकर उस अक्षर का उच्चारण आधा हो जाती है। इसलिए हलंत लगा हुआ अक्षर को हम आधा ही बोलना चाहिए। जैसे टा अक्षर से आ को निकालने से हलंत लगा हुआ ट यानी ट आधे अक्षर बन गया है। इसी तरह नीचे देखिए बच्चों, हलंत लगा हुआ ट यानी ट आधे अक्षर को आ जोड़ने से फिर से ट अक्षर बन गया है। यहाँ देखिए बच्चों, हिंदी व्यंजन अक्षरों को आधा करने की और एक पद्धति भी है। खड़ी पाई वाले अक्षरों से खड़ी पाई निकालकर यानी सीधी रेखा को निकालकर उन्हें आधा किया जा सकता है, जैसा बच्चा शब्द में हुआ है। देखिए बच्चों, बच्चा शब्द में चा अक्षर से आ निकालने से यानी चा अक्षर से खड़ी पाई निकालने से आधे छा बन गई है। उसी प्रकार नीचे देखिए बच्चों, आधे छा अक्षर को आ जोड़ने से यानी खड़ी पाई जोड़ने से फिर से चा अक्षर बन गया है। आइए बच्चों, अब हिंदी व्यंजन अक्षरों को आधा करना सीखे। इसके लिए पहले व्यंजन अक्षरों पर ध्यान दीजिए। हिंदी व्यंजनों में दो प्रकार के अक्षर हैं, खड़ी पाई वाले अक्षर और बिना खड़ी पाई वाले अक्षर। देखिए बच्चों, वर्णमाला के व्यंजन अक्षर, इन अक्षरों में दो प्रकार के अक्षर है। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, नीले रंग के अक्षरों को हम खड़ी पाई अक्षर कहते हैं और लाल रंग के अक्षरों को हम बिना खड़ी पाई अक्षर कहते हैं। देखिए बच्चों, खड़ी पाई अक्षरों में खड़ी बोले तो सीधी रेखा होती है, बिना खड़ी पाई वाले अक्षरों में खड़ी बोले तो सीधी रेखा नहीं होती है। ध्यान दीजिए बच्चों, नीले रंग अक्षरों में सीधी रेखा है, लेकिन लाल रंग के अक्षरों में सीधी रेखा नहीं है।
यहाँ देखिए बच्चों, दाएँ ओर पूरा वर्णमाला के व्यंजन अक्षर है। इनमें कड़ी पाई वाले अक्षर है और बिना कड़ी पाई वाले अक्षर भी है। कड़ी पाई वाले अक्षर नीले रंग में है, बिना कड़ी पाई वाले अक्षर लाल रंग में है। ध्यान से देखिए बच्चों, खड़ी पाई वाले पूरा अक्षर सीधी रेखा को बाएँ ओर लिखा जाता है, लेकिन इन खड़ी पाई अक्षरों में से सिर्फ का और फा इन दोनों अक्षर खड़ी पाई को यानी सीधी रेखा को दोनों ओर लिखा जाता है। अब देखिए बच्चों, बाएँ ओर देखिए बच्चों, खड़ी पाई के बाएँ ओर लिखे जाने वाले व्यंजन अक्षर। नीचे देखिए बच्चों, ख ग घ छ, इस प्रकार का से लेकर ज्ञा तक पूरा अक्षर खड़ी पाई को बाएँ ओर लिखा जाता है। और नीचे देखिए बच्चों, खड़ी पाई के दोनों ओर लिखे जाने वाले व्यंजन अक्षर वे क्या क्या है बच्चों? का और फा। ये का और फा दोनों अक्षरों को खड़ी पाई यानी सीधी रेखा को दोनों तरफ लिखा जाता है। अब देखिए बच्चों, बिना कड़ी पाई वाले व्यंजन अक्षर इन्या चा ठा ठ ढ ढ द र और ह लाल रंग में दिए गए इन अक्षरों को बिना कड़ी पाई वाले व्यंजन अक्षर कहते हैं। ध्यान दीजिए बच्चों, खड़ी पाई अक्षरों में से खड़ी यानी सीधी रेखा को निकालकर उन अक्षरों को आधा अक्षर बना सकते हैं, लेकिन का और फा दोनों अक्षर खड़ी पाई को दोनों तरफ लिखी गई है, इसलिए इन दोनों अक्षरों में से खड़ी पाई को नहीं निकाल सकता है। इसलिए इन दोनों अक्षरों को आधा करते समय दाएँ ओर थोड़ा सा लिखकर छोड़ देना चाहिए। इसके बारे में हम पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। अब देखिए बच्चों, अन्य खड़ी पाई वाले अक्षरों में से खड़ी पाई को निकालकर आधा अक्षर बना सकते हैं और बिना खड़ी पाई वाले अक्षरों के नीचे हलंत जोड़कर इन अक्षरों को हम आधा अक्षर बना सकते हैं। ध्यान से देखिए बच्चों, इन व्यंजन अक्षरों में सभी अक्षरों के लिए एक एक मात्रा निश्चित है। इसके बारे में हम पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। बच्चों, यहाँ देखिए, यहाँ सभी अक्षरों के लिए एक एक मात्रा निश्चित है, लेकिन देखिए बच्चों, रा अक्षर के लिए तीन मात्राएं होती है। ठीक है बच्चों, अब तक हम रा अक्षर का प्रयोग और व्यंजन अक्षरों को आधा करना इसके बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम रा अक्षर की मात्रा के बारे में अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।